नमस्कार साथियों, 14 फरवरी के दिन पुलवामा के अंदर जो जवान शहीद हुए थे और इस आंदोलन के दौरान जो किसान शहीद हुए हैं, उनको पूरे देश के अंदर, गांव-गांव के अंदर और दिल्ली के चारों तरफ जो मोर्चे लगे हुए हैं, उन मोर्चों के ऊपर कैंडल मार्च निकालकर को श्रद्धांजलि दी गई। और 16 फरवरी को सर छोटू राम जी जो किसान मसीहा है, उनकी जयंती मनाई जाएगी 16 फरवरी को पूरे देश के अंदर। 18 फरवरी को पूरे देश के अंदर रेल रोको अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें 12 बजे से 4 बजे तक पूरे देश के अंदर सभी रेलें हैं रोकी जाएगी किसान। और ये जो कार्यक्रम जो तय किए गए हैं कि आंदोलन को आज बयासी दिन से ज़्यादा यहाँ समय हो गया है और दिल्ली के चारों तरफ लाखों किसान ट्रैक्टर ट्रालियां लेकर यहाँ बैठे हैं और ये जो सरकार है, केंद्र की सरकार, वो अभी भी किसानों की बातों को सुन नहीं रही है। इसलिए ये कार्यक्रम जो है वो एक्शन, ऐसे इस तरीके के एक्शन जो है मजबूरी में हमें लेने पड़ रहे हैं। अब भी अगर सरकार जो है इन चीज़ों के ऊपर किसानों की बातों को नहीं मानेगी और जो तीन कानून है इनको रद्द करने की बात और एमएसपी खरीद गारंटी कानून जो है ये नहीं बनाएगी, तो इससे भी आने वाले दिनों में और बड़े एक्शन हमें लेने पड़ सकते हैं और बहुत बड़े फैसले भी लिए जाएंगे। अब पूरे देश के अंदर किसान पंचायतों का हो रही है, जिससे पूरे देश के अंदर किसानों के अंदर बहुत बड़ी इस आंदोलन को लेकर एक जोश है और लाखों लोग जो है इन किसान पंचायतों के अंदर हिस्सा ले रहे हैं। इसी कड़ी के अंदर पूरे देश में अभी जो प्रोग्राम बने हैं उसमें राजस्थान को 18 तारीख को है महापंचायत होने जा रही है, किसान पंचायत। हरियाणा के अंदर भी किसान पंचायतें हो रही है, जिसमें 22 फरवरी को सिरसा के भगत सिंह स्टेडियम के अंदर जो पक्का मोर्चा लगा है वहाँ पे किसान मजदूर महापंचायत का आयोजन किया जाएगा। और सिरसा का जो ये पक्का मोर्चा है भगत सिंह स्टेडियम का, पंजाब के बाद में अगर देश में कोई मोर्चा लगा था तो वो सिरसा का भगत सिंह स्टेडियम के अंदर ये पक्का मोर्चा लगा था, जो दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम है जेजेपी के और बीजेपी के सहयोगी दल बने हुए हैं और वहाँ से निर्दलीय विधायक है रणजीत सिंह, जिन जो उस बीजेपी के सहयोगी दल बने हुए हैं और उन्होंने कृषि इसका क्या नाम बिजली मंत्री जो है बीजेपी ने उनको बनाया है, जो चौधरी देवीलाल के बेटे और पड़पोते हैं, जिन्होंने किसानों को किसानों के नाम पे वोट लिया, चौधरी देवीलाल के नाम पे वोट लिया और बीजेपी को गालियां दे दे के लोगों के बीच में जाके वोट मांगा था और प्रदेश के किसानों ने उनको वोट इसलिए दिया कि ये चौधरी देवीलाल के बेटे और पोते हैं, तो इनसे कोई उम्मीद रखी लोगों ने और इनको बड़े भारी संख्या से वोटों से इनको जिताया। लेकिन इन्होंने किसानों का वोट लेके किसानों के साथ गद्दारी की और एक ऐसी पार्टी के झोले में जाके बैठ गए, उसकी गोदी में जाके बैठ गए, जो पार्टी आज इस देश को बेचने के लिए लगी हुई है। कॉरपोरेट घरानों के इशारों के ऊपर ये इस तरीके के कानून जो है देश के ऊपर थोपे जा रहे हैं, जिससे ये देश दोबारा से फिर गुलाम होने की तरफ है। उसी को रोकने के लिए आज पूरे देश के लाखों किसान दिल्ली के चारों तरफ बैठे हैं और ये मोर्चा पंजाब के बाद सिरसा के अंदर जो लगा था, उसी के ऊपर किसान मजदूर महापंचायत का आयोजन किया जा रहा है, जिसके अंदर संयुक्त मोर्चे की तरफ से राकेश टिकैत जी जाएंगे वहां पे, डॉक्टर दर्शनपाल जी जाएंगे, बलबीर सिंह जी रज्जोवाल जी हैं वो जाएंगे और भी कई किसान नेता है वहाँ पे, रुलदू मान सिंह जी जाएंगे, योगेंद्र यादव जी हैं, कुलवंत जी संधू, कुलवंत सिंह संधू जी हैं, काफ़ी जितने भी किसान मोर्चे के प्रमुख किसान नेता हैं वो सब सिरसा पहुंचेंगे। तो सभी साथियों से हम ये कहना चाहेंगे, सिरसा फतेहाबाद के साथियों से खास तौर के ऊपर, कि इस किसान मजदूर महापंचायत के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो संख्या के अंदर पहुंचकर इस किसान मजदूर महापंचायत को कामयाब किया जाए। ये सब लोगों से हम अपील करते हैं, प्रार्थना करते हैं, जिसमें महिलाओं की संख्या है बहुत बड़ी बड़ी संख्या होगी वहाँ पे। तो सभी साथियों से सबसे हम अपील कर, करते हैं कि इस किसान मजदूर महापंचायत को कामयाब करें।